Welcome back to Blockchain Academy. Well, हमने अपने चैनल पे जो सबसे पहले टेक्नोलॉजी ली है विच इज़ Hyperledger Blockchain. तो फिर आइए शुरू करते हैं। कोर्स का बाकायदा आगाज़ करें उससे पहले मैं आपको बताता चलूँ ये कुछ टॉपिक्स हैं जो हम कवर कर चुके हैं। What is ledger, what is Hyperledger and what is Hyperledger Fabric, introduction to Hyperledger, ये तमाम टॉपिक्स कवर हो चुके हैं। नाउ अब हम बात करेंगे why we need Hyperledger, कि हमें क्या ज़रूरत है, वो क्या ज़रूरियात पड़ गई जो पब्लिक Blockchain को देखते हुए हमने इसे इंट्रोड्यूस करवाया, मींस के लिनक्स फाउंडेशन ने इसे इंट्रोड्यूस करवाया। वो सारी चीज़ें आज इस वीडियो में हम कवर करेंगे। So let's why we need Hyperledger. तो सबसे पहले एग्जांपल से हम समझते हैं। यहाँ पर ये कंपनी ए है और दूसरी कंपनी ये बी है, राइट। तो ये जो कंपनी है बेसिकली एक दूसरे के साथ क्या कर रही है, कन्वर्सेशन कर रही है, बातचीत कर रही है, बिकॉज इनका नेक्स्ट प्लान जो है वो आपस में पार्टनरशिप करने का है, राइट। सो पार्टनरशिप करने के लिए सबसे पहली ज़रूरत है वो ये कि कंपनी ए और कंपनी बी चाहेगी कि हमारी जितनी भी कन्वर्सेशन हुई और हमारी जो भी पार्टनरशिप हो रही है और मज़ीद आगे होंगी तो वो एक प्राइवेट रहे, किसी के साथ पब्लिकली शेयर ना हो, राइट। तो ये चीज़ सबसे बड़ा मेजर रीज़न रहा Hyperledger Blockchain को इंट्रोड्यूस करवाने का, विच मीन्स कि अगर हम बात करें बिटकॉइन, इथेरियम, ये जितनी भी पब्लिक Blockchain है उसके अंदर एक इश्यूज है, एक इशू है, और वो ये कि वहाँ पर कहीं भी कोई भी बंदा इंटर होता है, डेटा जो है वो चेक कर सकता है, माइनिंग पूल वगैरह, प्राइस वगैरह, ट्रांजैक्शंस वगैरह। अगर आप बिटकॉइन एक्सप्लोरर का विजिट करें, मैं आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, अब वहाँ अगर आप विजिट करेंगे तो ओवरऑल बहुत सारी चीज़ें जो है आप एक्सप्लोर कर सकते हैं, देख सकते हैं। सो, एक इंटरप्राइज को ये सारी चीज़ें जो है नहीं चाहिए, बिकॉज इंटरप्राइजेस क्या चाहती है, वो चाहेगी कि मेरा डेटा, मेरी इंफॉर्मेशन जो है वो सेफ रहे, सिक्योर रहे, राइट। या फिर मैं जिसे चाहूँ उसे ही दे सकूँ और जिसे ना चाहूँ उसे डेटा अपना ना दिखाऊँ। लाइक अब हम यहाँ पे समझ रहे हैं कि ये जो Hyperledger फैब्रिक Blockchain है, ये बेसिकली हम कह सकते हैं एक सेंट्रलाइज्ड Blockchain भी है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे इस किस्म के राइट्स मौजूद है कि कोई ऑनर या कोई कंपनी या कोई पर्सन अपना डेटा, लाइक ये मिस्टर कंपनी ए है, अगर ये चाहेगी तो कंपनी बी को अपना डेटा शेयर करेगी, ठीक है, अलाउ करेगी तो बी कंपनी जो है वो इनका डेटा देख सकती है। अगर ये अलाउ ना करे तो ये नहीं दे, देख सकती। तो ये चीज़ है, क्योंकि एक स्पेसिफिक नंबर ऑफ पीपल जो है वो इस चीज़ को ओन करते हैं, इसका राइट्स रख, राइट रखते हैं कि कौन सा डेटा किसके साथ शेयर करना है और किसके साथ नहीं करना है, राइट। एंड आई होप कि आपको ये बहुत सारी चीज़ें जो है वो आहिस्ता आहिस्ता बिल्कुल क्लियर हो रही होगी। सो, बहुत ही सिंपल है कि ये एक सेंट्रलाइज्ड Blockchain है जो कि कोई पर्सन राइट्स रखता है इसके कि इसे डेटा दिखाया जाए कि ना दिखाया जाए, विच मीन्स कि मैं कंपनी ए है, राइट। तो कंपनी ए ने एक रिक्वेस्ट दी ट्रांजैक्शन की, ट्रांजैक्शन मीन्स कि रिक्वेस्ट डाली, अलाउ कर रहे कि भाई मुझे बी कंपनी के फला फला जो है वो पेपर डॉक्यूमेंट्स जो है वो रीड करने हैं। तो जब ए कंपनी ने इस चीज़ की इसकी ट्रांजैक्शन भेजी बी कंपनी को, तो बी कंपनी देखेगी, अलाउ करेगी, चेक करेगी और उसके बाद उसे अलाउ करेगी, तो फिर ही वो देख सकता है। देन सेकेंड वन, अगर वो चाहती है कंपनी ए कि भाई इस डेटा के अंदर, इस कॉन्ट्रैक्ट के अंदर मॉडिफिकेशन की जाए, एडिशन की जाए, सो इसका भी राइट्स क्या होगा, मिस्टर बी बी कंपनी के पास होगा कि वो अलाउ करेगी तभी इसके अंदर मॉडिफिकेशन या फिर रीड के ऑप्शंस नज़र आएंगे। और मज़ीद जो है इसे एक्सप्लोर करेंगे हम आगे की कुछ वीडियो में, जिसको हम इन डेप्थ करके समझेंगे कि क्या चीज़ें हैं और किस तरीके से अलाउ किया जाता है, विच मीन्स कि हाउ इट्स वर्क। ठीक है, तो अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, have a great day.